Hello everyone, आज हम डिस्कस करेंगे ssc stenographers 2022 के बारे में कुछ बातें, जो कि इस समय सभी बच्चों के मन में डाउट सा रह रहा है कि प्रेफरेंस फॉर्म कब तक आ जाएगा, है ना। तो उससे रिलेटेड मैंने वीडियो बनाकर डाल दी है। इससे जो पिछली वाली वीडियो है आप चाहें तो उसे चैनल पर जाके देख सकते हैं, उससे आपका डाउट क्लियर हो जाएगा कि आपका जो प्रेफरेंस फॉर्म है वो कब तक आ जाएगा। दूसरी बात, जब तक आपका प्रेफरेंस फॉर्म नहीं आ रहा तब तक आपको क्या करना चाहिए। और बहुत से बच्चों के मन में ये भी डाउट होगा, स्पेशली उन बच्चों के मन में जिनके मार्क्स इस बार थोड़े कम रह गए, कि आने वाला जो एग्ज़ाम है 2023 का, उसकी तैयारी कैसे स्टार्ट करें, कौन कौन सी बुक से पढ़ना चाहिए और लगभग कितना टारगेट लेकर चलना चाहिए कि अगली बार सिलेक्शन पक्का ही हो जाए। तो इन सभी पॉइंट्स को हम डिस्कस करेंगे एक एक करके इस वीडियो में। लेकिन अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, जिससे कि ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपको टाइम टू टाइम मिलती रहे। और साथ ही साथ अगर ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगती है तो इसे लाइक कर लेना और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कर लेना। तो चलिए दोस्तों शुरू करता हूँ। मैं बताना चाहूँगा सबसे पहले कि आपका जब तक प्रेफरेंस फॉर्म नहीं आता तो आप उस चीज़ का वेट ना कीजिए कि कब आएगा प्रेफरेंस फॉर्म और कब आएगा आपका फाइनल रिजल्ट। उससे रिलेटेड जो वीडियो है वो आपको चैनल पर मिल जाएगी, उससे आपका डाउट क्लियर हो जाएगा। दूसरी बात, अब जब टाइम मिला ही है और आपको पता भी है कि इस बार तो डेट भी पहले अनाउंस हो गई है, जबकि अभी फॉर्म नहीं आया, लेकिन उससे पहले आपको डेट मिल चुकी है कि आपका जो एग्ज़ाम है ssc steno 2023 का, वो आपका अक्टूबर में होगा, अक्टूबर 12 और 13 अक्टूबर, ठीक है। तो अभी से अगर आप स्टार्ट करेंगे आज से पढ़ना, मतलब आज क्या तारीख है, आज है 4 जून। 4 जून से अगर आप स्टार्ट करेंगे और 4 अक्टूबर तक की बात करेंगे तो ऑलमोस्ट अभी आपके पास जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर और अक्टूबर। जून से जुलाई एक महीना हो गया, जुलाई से अगस्त 2 महीना हो गया, अगस्त से सितंबर 3 महीना हो गया और सितंबर से अक्टूबर 4 महीना। यानी 4 अक्टूबर तक का अगर आप टाइम देखें तो अभी से भी आपको एग्जैक्ट 4 महीना पूरा बचा हुआ है और उसके बाद भी एक हफ्ता और बचेगा। तो अगर हम मोटा मोटी बात करें तो आपके पास 4 महीना है और इस 4 महीने में आप अपनी तैयारी बहुत अच्छी कर सकते हैं। और अगर आपके इस बार मार्क्स कम भी रह गए हैं तो कोई टेंशन वाली बात नहीं है, अगले बार वाले एग्ज़ाम में आप अपने मार्क्स को बहुत ज़्यादा बढ़ा सकते हैं। और वो किस तरह बढ़ा सकते हैं वो मैं बताऊंगा इस वीडियो में। तो चलिए दोस्तों, मैं पहले आपको बुक्स बता देता हूँ एक एक करके, उसके बाद बता देता हूँ कि आपको करना क्या क्या है। तो सबसे पहले मैं डिस्कस करना चाहूँगा इंग्लिश के बारे में। तो दोस्तों इंग्लिश जो है वो मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट है इस एग्जामिनेशन का, क्योंकि इंग्लिश की वेटेज सबसे ज़्यादा होती है। जैसा कि आप सब जानते हैं कि ssc stenographer का एग्ज़ाम जो कि हर साल ssc द्वारा कंसल्ट कराया जाता है, ये आपका 200 मार्क्स का एग्ज़ाम होता है, जिसमें हर क्वेश्चन की वैल्यू 1 मार्क की होती है। और इसमें सबसे ज़्यादा जो वेटेज होती है वो होती है आपकी इंग्लिश की। मतलब अगर 200 मार्क्स का एग्ज़ाम है तो इसमें 100 मार्क्स का क्या होगा, खाली इंग्लिश होगा। उसके बाद 50 मार्क्स का रीजनिंग और 50 मार्क्स का gk। तो दोस्तों इंग्लिश जब इसका मोस्ट इम्पॉर्टेंट पार्ट है और यही आपका सबसे ज़्यादा स्कोरिंग सब्जेक्ट भी है। तो आपको इसकी तैयारी कैसे करनी है, तो सबसे पहले दोस्तों आप इन दो बुक्स को देख सकते हैं जो स्क्रीन पर आपको शो हो रही हैं। पहले बुक है आपकी इंग्लिश की केडी कैंपस की, चाहे तो आप केडी कैंपस की ले लें, नहीं तो जो पहले आती थी प्रिंट टू पैरामाउंट वो भी ले सकते हैं, वॉल्यूम 1 वाली। दोस्तों ये दोनों ही बुक सेम है, खाली कवर चेंज है, इनका डाटा पूरा सेम है क्योंकि नीतू मैडम के द्वारा ही ये लिखी गई है। तो दोस्तों सबसे पहली बात यह है, जब भी आप इस बुक को लें तो आप फर्स्ट डे से ही सभी चैप्टर्स को कवर करना स्टार्ट कर दें, क्योंकि जब तक आप इस बुक को पूरी तरह से कवर नहीं करेंगे आपका प्रैक्टिस करने का कोई फ़ायदा नहीं है। और जैसे ही आपकी ये बुक कवर हो जाए उसके बाद आप SSC English की जो अजय कुमार सिंह की, जिसे हम MB publication की बुक बोलते हैं, आप वो ले लीजिए। उसमें आपको प्रीवियस ईयर के सारे क्वेश्चंस मिल जाएंगे, जिसमें कि आपका CGL, CPO, MTS और आपका GD, steno, CHSL, ये सारे एग्ज़ाम उसमें कवर किए हुए हैं। स्पेशली खाली इंग्लिश के एग्ज़ाम, मतलब जो इंग्लिश का पार्ट होता है इन सभी एग्ज़ाम का वो उसमें दिया गया है। यहाँ तक कि मैंने भी उस समय इसी से तैयारी करी थी और मेरा सिलेक्शन जो हुआ उसमें सबसे बड़ा रोल रहा इस MB publication की बुक का। तो दोस्तों ये बुक आप जब यूज़ करेंगे, मतलब कौन सी, सबसे पहले आपको यूज़ करना है केडी कैंपस या फिर प्लिंथ टू पैरामाउंट वॉल्यूम 1। इन दोनों को पढ़ने के बाद आप MB publication की बुक को यूज़ कर सकते हैं। जब आप MB publication को भी पूरी तरह से कवर कर लेंगे उसके बाद आप जाएंगे मॉक टेस्ट की ओर, तभी आपको पता लगेगा कि आपका क्या स्कोर बढ़ा है क्या नहीं बढ़ा है। तो उसके बाद पहली बात, जब आप ये बुक कवर कर लेंगे तो साथ के साथ आपको वोकेबलरी पर भी काम करना होगा, क्योंकि दोस्तों अपना जो इंग्लिश का एग्ज़ाम है, मतलब स्टेनो का एग्ज़ाम है, इसमें इंग्लिश का जो पार्ट है उसमें वोकेबलरी की वेटेज भी काफ़ी अच्छी है। It means अगर आप उसको इग्नोर करेंगे तो आप सिलेक्शन से दूर हो जाएंगे। तो इसलिए कोशिश करें कि वोकेबलरी को भी पहले ही दिन से साथ के साथ लेते चलें। चाहे तो आप उसके लिए वोकेबलरी की एक नीतू मैम की बुक आती है वोकैब के नाम से, जिसमें ऑलमोस्ट 15 से 16 हज़ार वोकैब कवर की गई हैं और SSC से ही रेलेवेंट बुक है, आप उसको भी यूज़ कर सकते हैं अपने वोकेबलरी को इम्प्रूव करने के लिए। या फिर एक ब्लैक बुक के नाम से बुक आती है इंग्लिश वोकेबलरी के लिए SSC की, आप उसे भी यूज़ कर सकते हैं। इन दोनों बुक में से आप चाहें तो अपनी वोकेबलरी को इम्प्रूव कर सकते हैं इन दोनों बुक की हेल्प से। किस किस से, एक आपकी ब्लैक बुक हो गई, दूसरी हो गई आपकी नीतू सिंह मैम की वोकैब की बुक। तो दोस्तों मैंने बताया अब तक का आपको इंग्लिश का। तो दोस्तों इंग्लिश का मेन मैटर ये है कि अगर आप इंग्लिश को फर्स्ट डे से ही लेके चलेंगे और डेली अच्छा खासा टाइम देंगे, मतलब 2 से 3 घंटा, तो आप 3 से 4 महीने में इंग्लिश को बहुत ज़्यादा इम्प्रूव कर सकते हैं। मतलब अगर आज आपका स्कोर 30 to 40 है आउट ऑफ 100, तो एग्ज़ाम तक आप ईजिली 85 to 90 तक लेके जा सकते हैं इस स्कोर को। 100 ले जा पाना इसलिए मुश्किल है क्योंकि उसमें थोड़ा टाइम लगता है, क्योंकि क्लोज टेस्ट और कॉम्प्रिहेंशन वाला जो सेक्शन होता है उसको थोड़ा टाइम देना पड़ता है। उसके लिए आपको रेगुलर बेसिस पे 1 से 2 घंटा इंग्लिश की, चाहे वो आप टेक्स्ट बुक उठा लें या फिर न्यूज़पेपर उठा लें, उसके लिए आपको रीडिंग होना बहुत ज़रूरी है। जब तक आप इंग्लिश की रीडिंग नहीं करेंगे तब तक आप क्लोज टेस्ट और कॉम्प्रिहेंशन अच्छे से नहीं कर पाएंगे, इसलिए आपको रीडिंग पर भी पूरा पूरा जोर देना है। तो चलिए दोस्तों, अब हम जानते हैं अगले सब्जेक्ट के बारे में। तो दोस्तों अगला सब्जेक्ट है आपका जीके। दोस्तों जीके जो सब्जेक्ट है वो काफ़ी वास्ट है। एक्चुअली वो इसलिए वास्ट लगता है क्योंकि इसमें कोई भी पैरामीटर्स नहीं है कि यहीं से पढ़ लेंगे तो आपका सिलेक्शन हो जाएगा। बट एक बात ज़रूर है कि अगर आपका स्कोर इंग्लिश में भले ही अच्छा हो, रीजनिंग में भी आपके पूरे पूरे मार्क्स हो, बट जीके में आपके मार्क्स कम है, तो आप सिलेक्शन से दूर हो सकते हैं, ये बात गारंटी की है। और वहीं अगर आपका स्कोर इंग्लिश और रीजनिंग में नॉर्मल है बट आपका जीके में स्कोर 30+ चला गया कैसे भी करके, तो मैं लिख करके दे रहा हूँ आपका सिलेक्शन कोई नहीं रोक सकता। क्योंकि दोस्तों जीके इकलौता ऐसा सब्जेक्ट है जिसमें कि सब बच्चों के मार्क्स नहीं आते, इसलिए इसको फर्स्ट डे से ही आपको बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस देनी होगी। उसके लिए ये दो बुक मैंने जो बताई है स्क्रीन पर, एक है आपकी ल्यूसेंट की सामान्य ज्ञान की, दूसरी है आपकी वस्तुनिष्ठ सामान्य ज्ञान, वो भी ल्यूसेंट की है। तो दोस्तों जो ब्लू वाली बुक है इसमें आपका डिस्क्रिप्टिव में डाटा मिलेगा आपको, history, politics, geography, economics, biology और आपका केमिस्ट्री, फिजिक्स, ये सब आपको मिल जाएगा। तो पहले आपको क्या करना है कि ये जो ब्लू वाली बुक है इसको पढ़ना है डेली बेसिस पर। आप ऐसा ना करें कि आप एक साथ बर्डन बना लें, पहले आप कोई भी एक सब्जेक्ट जो आपको इंटरेस्टिंग लगता है पहले आप उससे स्टार्ट करें। सपोज आपको पॉलिटिक्स अच्छी लगती है, पॉलिटी अच्छी लगती है, तो पहले आप पॉलिटी को स्टार्ट करें और पहले पॉलिटी को ख़त्म करें। जब आपकी पॉलिटी कवर हो जाए तो उसके बाद जो आपका लेस इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट है उसकी ओर बढ़ें। लेकिन जो भी है दोस्तों, इंटरेस्टिंग हो या ना हो, आपको पढ़ना तो होगा, क्योंकि आपका सिलेक्शन जीके के ऊपर पूरा पूरा डिपेंडेंट है। और जहाँ तक कि जो मैं समझता हूँ, जो भी अच्छे रैंक होल्डर्स होते हैं उनका जब आप स्कोर कार्ड चेक करेंगे तो उसमें जीके का वेटेज काफ़ी अच्छा होगा। मतलब विदाउट जीके आप रैंक भी अच्छी नहीं ला सकते, भले ही आपका सिलेक्शन हो जाए रोज़ होकर के, लेकिन अच्छी रैंक पाने के लिए जीके में स्कोर होना अच्छा मस्ट है। तो पहले क्या करना है, आपको ब्लू वाली ल्यूसेंट की बुक पढ़नी है अच्छे से, इसके नोट्स बनाने हैं। उसके बाद आपकी जो ये ग्रीन वाली बुक है ल्यूसेंट की, इसमें आपके ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन होते हैं जिसमें एमसीक्यू हम बोलते हैं, उस टाइप के क्वेश्चन आपको इसमें मिल जाएंगे। इसको जब आप लगाएंगे डेली बेसिस पर तो आप देखेंगे कि आपका जो स्कोर है वो इम्प्रूव होता चला जाएगा डे बाय डे। ठीक है दोस्तों, ये हो गया आपका जनरल नॉलेज का। साथ ही साथ जब आप इन दो बुक्स को पढ़ रहे होंगे, उसी के साथ साथ आप क्या करें, जैसे अभी से 4 महीना बाकी है एग्ज़ाम के लिए, तो एग्ज़ाम तक का समय और जनवरी 2023 का समय, जनवरी 2023 से अक्टूबर 2023 तक की जो भी करंट अफेयर है उसको आप हर मंथ की वीकली कट ऑफ, मतलब सॉरी वीकली करंट अफेयर, जैसे जनवरी 2023 की आप फर्स्ट वीक की कट ऑफ वो करंट अफेयर उठा लें, उसके बाद आप उसको पढ़ना स्टार्ट करें। मतलब ये समझ लीजिए अगर आप इन 4 महीने में इन 8 से 10 महीने की करंट अफेयर कवर कर लेते हैं तो वो भी आपके लिए प्लस पॉइंट होगा जीके में, क्योंकि जीके में वेटेज होता है ऑलमोस्ट 10 से 15 क्वेश्चन का करंट अफेयर्स का, वो भी हर साल, तो आप उसे भी इग्नोर नहीं कर सकते। तो ये हुआ आपका जनरल नॉलेज का, क्योंकि जनरल नॉलेज इसलिए इग्नोर नहीं कर सकते क्योंकि ये सिलेक्शन की गारंटी दिलाता है, ये 100% बात है। तो इसलिए जीके को आपको पूरा पूरा टाइम देना होगा। इसके बाद आता है आपका रीजनिंग। तो दोस्तों रीजनिंग के लिए जो दो बुक्स मैंने बताई है, एक है अरिहंत की मास्टर रीजनिंग, दूसरी है पिनेकल की ssc reasoning, जिसमें कि क्या है कि आपको 7200 क्वेश्चन यानी 7200 TCS के बेस्ड जो एग्जामिनेशन हुए हैं, जो मतलब ssc कराता है इस समय, TCS कराता है ना ssc के एग्जाम, तो उसके जो जो प्रीवियस ईयर के एग्जाम है उन सभी के क्वेश्चंस इसमें कवर किए गए हैं पिनेकल के द्वारा। ऑलमोस्ट 7200 MCQ type question है रीजनिंग के, आप इसकी मदद से प्रैक्टिस कर सकते हैं और मास्टर रीजनिंग की वजह से आप उसके जो बेसिक कॉन्सेप्ट है उसको सीख सकते हैं। साथ ही साथ ये भी बताना चाहूँगा, आप खाली इन बुक्स पर ही डिपेंड ना रहिए, साथ के साथ आप चाहें तो यूट्यूब पर भी आप टॉपिक वाइज वीडियोस देख सकते हैं, चाहे वो किसी की भी वीडियो देखिए वो मैटर नहीं करता, बट ऐसा कंटेंट देखिए जिसमें कि कंटेंट पर बात ज़्यादा की गई हो और इधर उधर की बातें कम की गई हो। साथ ही दोस्तों ये भी बताना चाहूँगा, जब भी आप तैयारी करें तो कोशिश कीजिए आप सिलेक्टिव कंटेंट ही पढ़ें, ज़्यादा इधर उधर ना जाएं, क्योंकि जब भी आप ज़्यादा इधर उधर जाते हैं उससे आपका टाइम ही वेस्ट होता है और आपको कुछ भी फ्रूटफुल अचीव नहीं होता। तो दोस्तों ये तीनों ही सब्जेक्ट मैंने बताया आपको, चाहे आपका इंग्लिश हुआ, जीके हुआ और रीजनिंग हुआ। अभी तक का जो पैटर्न चल रहा है उसके अकॉर्डिंग तो आपको इन्हीं तीन ही सब्जेक्ट को पढ़ना है और साथ ही साथ थोड़ा बहुत कंप्यूटर पढ़ लेना, क्योंकि कंप्यूटर के भी 1 से 2 क्वेश्चन हर साल आते हैं। तो दोस्तों ये चीज़ मैंने बताई आपको, ये तीनों ही सब्जेक्ट मैंने बता दिए हैं। I hope आप इस चीज़ को समझेंगे और अच्छे से इस पर मेहनत करेंगे। तो दोस्तों मैं अगली वीडियो में फिर मिलूँगा और ये बताऊँगा अगली वीडियो में कि आपको किस तरह से पढ़ना है, स्पेशली इंग्लिश के बारे में, मतलब इंग्लिश में क्या होना चाहिए आपका तरीका जिससे कि आपका स्कोर 90+ है। साथ ही साथ दोस्तों मैं ये भी कहना चाहूँगा, जैसा कि मैंने स्टार्टिंग में ही बोला था कि आपको क्या टारगेट रखना चाहिए आपका जिससे कि सिलेक्शन पक्का हो जाए। तो दोस्तों जो मैं समझता हूँ इस बार वैकेंसीज अराउंड 4000 आई है, बट अगली बार वैकेंसीज इतनी अच्छी मात्रा में नहीं आएगी, क्योंकि आप CHSL का भी हाल दे सकते हैं। CHSL 2022 में ऑलमोस्ट 4500 वैकेंसीज थी, लेकिन 2023 का जो नया नोटिफिकेशन आया है उसमें खाली 1600 वैकेंसीज है। तो वो चीज़ आपको डरा सकती है, लेकिन फिर भी मैं ये कहना चाहूँगा आप डरिए मत। ऑलमोस्ट 1500 से 2000 वैकेंसीज आपकी फिर आने वाली है ssc steno 2023 में। तो आप अभी से अगर आप तैयारी अच्छे रखेंगे और ऑलमोस्ट 160 आपका स्कोर रहेगा, स्पेशली एक UR candidate का, तो आप 100% सेफ हैं सिलेक्शन के लिए। तो सबसे पहले आपके माइंड में रखना है आपको सिलेक्शन।
ना कि ये कि ग्रेड डी या ग्रेड सी। ग्रेड डी और ग्रेड सी तो बाद में भी देख लिया जाएगा, लेकिन सबसे पहले आपका क्या होना चाहिए टारगेट, सिलेक्शन। और यही 4 महीने डिसाइड करेंगे कि आपका सिलेक्शन होगा या नहीं होगा। तो आज से ही आप अपनी तैयारी को स्टार्ट कर दीजिए। जो जो मैंने रिसोर्सेज बताए हैं आप चाहें तो इनको यूज़ कर सकते हैं। I hope ये आपके लिए हेल्पफुल ही होंगे। और साथ ही साथ अगर आपका कोई डाउट रह जाता है कि मुझे क्या और इसके अलावा क्या करना चाहिए, तो आप अपने कमेंट्स को कमेंट बॉक्स में ड्रॉप कर सकते हैं, वहाँ पर मैं आपके कमेंट्स का प्रॉपर आंसर करूँगा। तो चलिए दोस्तों, अब इस वीडियो को यहीं एंड करना चाहूँगा। फिर मिलूँगा एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।